Hello friends! हमारे चरलत में आपका स्वागत है आप दे देखी सकते हैं. हमारे इस प्रकार से किचन गॉर्डन लगाया जाता है आप देखं़ेते हैं हमारे पापजी के द्वारा कैसी लगाया गया गया इसको नाकि रक्षपा और रह सके पौधोगी है आप देखे सकते हैं इसमें अलग अलग पोध्यों का मल्टिपल फॉर्मिंग किया गया है मल्टिपल क्रॉपिंग सिस्टम के दुआरा आप देखे सकते हैं इसमें लगा हुआ है बरबटी लगा हुआ है सेमी लगा हुआ है गलका लगा हुआ है अलग अलग प्रकार से फसल लगा हुआ है अब अंदर जाते हैं इसमें आप देखी सकते हैं लौकी लौकी को सहारा दिया गया है इसमें जो छट में जाके अभी फ़लेगा देखी सकते हैं लौकी लगा हुआ है और यह है हमारा बरबटी इसमें फ्लावरिंग आने लग गया है फूल लगने लग गया है लग बग एक दो महने में फलने लग जाएगा ये फल आना स्टार्ट हो जाएगा अच्छे से और ये गलका है और इस प्रकार से यहां पर छज्जा बनाया गया है अब देखी सकते है और देख सकते हैं है छजगा बना हुए है इस में बरबटी का झो है शरखेगा इसमें प्रकार से तो नीचे में क्या लगा है बरबटी लगा हुआ है उपर में क्या लगेगा सेमी तो शत नीचे में फर फल होगा और यह जो घर सब्च्छांत है जा लगया है और इस प्रकार से आफ चिश्ढन बहुत अच्छा होता है size लोस्तों जो भी है सकते हैं आप करें सको अच्छे से और यह है अब देखी सकते बरबर्टी यह तो खा के देखते हैं बहुत टेस्टी है किसान भाईयों और गनिक खेती है इसमें कोई भी प्यूरकार की केमिकल्स वगेरा का यूज नहीं हुआ है आजकल बहुत ज़्यादा केमिकल्स वगेरा का यूज हो रहा है जो आपन बाहर से सब्जी खरीद रहे है उसमें तो इस प्रकार से अपने घर में कीचन गार्डन और मतलब अच्छे से सब्जी वगेरा लगा सकते हैं जिसके च्छत भी है तो च्छत में भी अच्छे से खीत कीचन गार्डन बनाए अलग अलग प्रकार से सब्जी बनाए और्गनिक सब्जियां का सेवन ज्यादा करें तो इस प्रकार से आप किचन गार्डन में आप देखी सकते हैं जैसे हम लोग लगाए हैं इस प्रकार से आप कर सकते हैं किसान भायों अगर हमारा वीडियो आप और चैनल को सब्सक्राइब करें अगर इसके बारे में और अच्छी जानकारी चाहिए तो वीडियो को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में कुछ बताएं जो भी आपको लगता है और क्या कर सकते हैं इसके बारे में धन्यवाद